Hello guys, welcome back to my new videos में बात करें हम nifty 50 के बारे में। कल हमारा मार्केट ओपन हो जाएगा। पिछले तीन चार दिन से लगातार मार्केट में दबा के गिरावट हो रही है और ये गिरावट कब रुकेगी उसके बारे में मैंने कल की वीडियो में आपको बताया, परसों की वीडियो में भी आपको बताया है। तो भैया आज हम बात कर लेते हैं कि कल मार्केट हमारा कैसा हो सकता है। वैसे कि हमारा यूएस मार्केट निगेटिव है, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता के रखा था कल की वीडियो में भी, एंड गिफ्ट nifty हमारा निगेटिव नजर आ रहा है। कल की वीडियो मैंने आपको जो लेवल्स बताए थे वापस से एक बार रिपीट कर देता हूँ ताकि आपके लिए ईजी हो जाए। उससे पहले आप लोगों को बताऊंगा हमारा टेलीग्राम ग्रुप, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, बिकॉज यहाँ पर मैं प्रॉफिट करवाता हूँ मेंबर्स का, जो कि आप देख सकते हैं ये स्क्रीनशॉट के अंदर सारे प्रॉफिट है। एट फिफ्टी एट मेंबर्स हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, ये देख सकते हैं इतना ज़्यादा प्रॉफिट। उसके अलावा यहाँ पर आपको मिलती हैं ट्रेड्स, यहाँ पर आपको मिलते हैं लेवल, यहाँ पर आपको मिलते हैं चार्ट्स, जो आपको कहीं ना कहीं हेल्प करते हैं जब आप लाइव मार्केट में ट्रेड कर रहे होते हैं कि कब आपको बाइंग करनी है, कब आपको नहीं करनी है। देखो यहाँ पर मैंने आपको ये चार्ट दिया था फ्राइडे के दिन, बोला था कि ट्रेंड लाइन का एक रेजिस्टेंस एरिया, और यहाँ से देखो कंटिन्यू मार्केट नीचे की तरफ आ गया। तो इस तरह का आप लोगों को ट्रेड मिल जाते हैं। साथ में मैं डायरेक्ट ट्रेड भी देता हूँ। bank nifty में जो लास्ट ट्रेड दिया था उसमें 120 130 पॉइंट के आसपास का ट्रेड बना था, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये देख सकते हैं आज का फर्स्ट ट्रेड डन हो गया, 120 पॉइंट इसमें बनवा दिए थे आप लोग। अब बात कर लेते हैं जल्दी से लेवल्स के बारे में। कल कौन से लेवल आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। मैंने आप लोगों को पहले ही बता के रखा था कि 90,660 का एक इंपॉर्टेंट लेवल, अगर हम इसको तोड़ते हैं तो फिर हम उन्नीस हज़ार छह सौ तक भी जा सकते हैं, लेकिन 640, 620 का एक छोटा-छोटा आपको रेजिस्टेंस मिलेगा, तो उस तरीके से आपको प्लानिंग करनी है। अगर हम बात करें अपसाइड की तो उन्नीस हज़ार सात सौ बीस के ऊपर आपको ट्रेड प्लान करना है। टारगेट है आपका 740 एंड देन 780 तक हमारा मार्केट या फिर 790 तक जा सकता है। अगर हम 90,800 के ऊपर निकलेंगे तो हम कहीं ना कहीं थोड़े बुलिश होंगे और फिर हम 1850 तक के टारगेट देख सकते हैं। 1850 क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक गैप क्रिएशन है, तो ये गैप कहीं ना कहीं हमारा अगेन रेजिस्टेंस का काम करेगा जब हमारा मार्केट उस लेवल के पास में पहुंचेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है बहुत ही अच्छे तरीके से कि ये एक हमारा बड़ा रेजिस्टेंस एरिया बनेगा। ये जो गैप है ना, ये गैप हमारा कहीं ना कहीं भरेगा, लेकिन पहले हमारा यहाँ पे रेजिस्टेंस बनेगा। ये एरिया आपका कॉल का है, ये एरिया आपका पुट का है। इसके अंदर कैसे ट्रेड करना है ये आपको मैं टेलीग्राम के ऊपर बताऊंगा, तो आप उसके लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करके रख सकते हैं। ठीक है, बात करें तो देखो ये है सिक्सटी सिक्सटी का, सिक्स सिक्सटी का लेवल, ये 720 का लेवल, यहाँ पर है 60 पॉइंट। अभी 60 पॉइंट या तो आप बिल्कुल छोड़ दो तो आपके लिए बेहतर होगा, या फिर अगर मान लीजिए हम यहाँ डाउन साइड अगर कहीं ओपन हो रहे हैं और यहाँ से यहाँ एक बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है, तो फिर आप इसके कैंडल के लो के साथ स्टॉप लॉस लेके ऊपर की तरफ जा सकते हैं। टारगेट आपका रहेगा 700 और फिर 720, क्योंकि 700 पे भी रेजिस्टेंस मिल सकता है आप लोगों को, तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। ठीक है, क्या बताया मैंने आप लोग को, 660 के नीचे आपकी जो टारगेट है वो 600 तक जा सकता है हमारा मार्केट आराम से। अगर हम गैप डाउन ओपन होते हैं तो आपको देखना है क्या मार्केट हमारा ऊपर आ रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे क्या रिएक्शन कर रहा है। ठीक है, या अगर हम डायरेक्ट नीचे निकल गए तो 600 के नीचे आपका डायरेक्ट पुट में ट्रेड बनेगा, उसके लिए आपको वेट नहीं करना है। 600 निकलेगा, बड़ा ब्रेकडाउन आएगा, पैनिक आएगा मार्केट के अंदर, लोग सेल करना चालू कर देंगे और फिर मार्केट हमारा दबा के गिर सकता है। जैसा कि ये देख सकते हो पैनिक आया, ये देख सकते हो पैनिक, ये देख सकते हो पैनिक। तो उस तरीके का हो सकता है मार्केट। लास्ट दो दिन की बात करें तो आप देखोगे तो मार्केट कहीं ना कहीं हॉल्ट दिखाया है, सौ पॉइंट के अंदर ही मूव किया है, क्योंकि ये जो लेवल है उन्नीस हज़ार आठ सौ का, ये लेवल है उन्नीस हज़ार छः सौ पचास का, डेढ़ सौ पॉइंट के अंदर मूव किया। लेकिन उसमें भी अगर आप देखोगे तो लास्ट के बीस तीस मिनट छोड़ दो ये वाला एरिया, तो हम सात सौ बीस यानी कि इतने के बीच में ही काफ़ी टाइम रहे हैं। तो मार्केट हमारा ट्राई करेगा वापस से इस रेंज में एटलीस्ट आने की, ताकि और टाइम होल्ड कर पाए। जितना टाइम यहाँ पर निकालेगा मार्केट उतना मार्केट के लिए अच्छा है, क्योंकि जब वापस रैली करेगा तो वो स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ ऊपर जा सकता है। मैंने कल की वीडियो में आप लोगों को बताए थे स्टॉक HDFC bank के बारे में बताया था, मैंने बताया था आप लोगों को रिलायंस के बारे में, मैंने बताया था आपको HUL के बारे में। तो वो स्टॉक्स की वीडियो आपकी कल की वीडियो ज़रूर देख लें किसमें कहाँ पर अपॉर्चुनिटी बन रही है बाइंग या सेलिंग करने की। बट आपको nifty के बारे में बता दिया, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम को ज्वाइन करें, कमेंट सेक्शन में अगर कुछ पूछना है तो क्वेश्चन मेरे से पूछो, मैं उसका आंसर आप लोग को कर दूंगा। एंड यस uh, यही है। बाकी तो अपन कल प्री मार्केट वीडियो में आप लोग को बताएंगे ही कि कैसे क्या हो सकता है। इंपॉर्टेंट ये है कि लाइव मार्केट में आप ज़्यादा ट्रेड ना लें, अपने स्टॉप लॉसेस को बचाएं, अपना ओवर ट्रेडिंग से बचें, क्योंकि ये सारे रीज़न होते हैं जिस वजह से आप मार्केट में लॉस करते हो। सो बड़ा वीडियो नहीं रखते हैं, शॉर्ट वीडियो है, सिंपल है, आप लोग को समझ में आ गया, नहीं समझ में आया तो कल का वीडियो देखो, उसको बड़ा बनाया है, एक्सप्लेन किया है। उससे पहले वाला वीडियो देखो, उसको भी डिटेल में मैंने एक्सप्लेन करा है। तो अच्छे से समझने के लिए लास्ट के दो तीन दिन की वीडियो देख लो nifty और bank nifty की, तो आपको सबको समझ में आ जाएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं banknifty की वीडियो के अंदर।